अभ्युदय योजना से जो लोग जुड़े हुए हैं और जिन लोगों का आज पेपर था यूपीएससी का या यूपीपीएससी का, और जिन लोगों ने आज किसी कारणवश पेपर नहीं दिया, किसी वजह से पेपर छूट गया, लेकिन वो लोग लॉगिन किए थे, ठीक है, उन लोगों ने लॉगिन किया था, उनके सामने पेपर वगैरह खुला था, ऐसे लोगों के लिए खासकर ये न्यूज़ है। ऐसे लोगों को क्या करना है, आपके मोबाइल में ही लिंक मौजूद है, यदि आप चाहें तो पेपर को आप फिर से दे सकते हैं, ठीक है, अभी कोई दिक्कत नहीं है। आपको इसके लिए क्या करना होगा, सब कुछ आपको स्टेप वाइज बताएंगे, एक बार और आपको समझा देते हैं। यदि आपने पेपर के लिए खोल दिया था ऑप्शन, आप अपने मेल आईडी वगैरह को भर दिए थे और आपने नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक किया था, यानी कि एग्जाम देने के लिए, या आपने कुछ क्वेश्चंस किए थे फिर जाकर के एरर आ गया था, 502 गेटवे लिखा था, ऐसे लोगों के लिए खास ये वीडियो बना रहा हूँ। और जिनके सामने गूगल फॉर्म का ऑप्शन नहीं खुला था, यानी कि जिसमें आपको पेपर देना था, उनके लिए ये काम नहीं करेगा। तो आपको क्या करना है, अपने ही मोबाइल में, मान लीजिए अपने मोबाइल में, लैपटॉप में, जिसमें भी आपने पेपर दिया होगा, तो आप गूगल क्रोम में दिए होंगे, किसी न किसी ब्राउजर में दिए होंगे, मोजिला फायरफॉक्स में दिए होंगे, इंटरनेट एक्सप्लोरर पर दिए होंगे, किसी में भी दिए हों, आपको स्टेप में क्या करना है, अपने मोबाइल को ओपन करना है या जहाँ भी आपने पेपर दिया था, ठीक है, मोबाइल को ओपन करना है और आपको पहले गूगल वाला पेज को खोल लेना है, क्रोम वाला। मान लेते हैं हम, हमने आपको इसमें दिखाया है जो चित्र, तो इसमें गूगल क्रोम का है, तो क्रोम वाला ऑप्शन खोल लेते हैं यहाँ पे, क्रोम का ब्राउजर। और उसके बाद सेकंड स्टेप में आपको क्या करना है, हिस्ट्री में जाना है। जैसे आप हिस्ट्री में जाएंगे और हिस्ट्री में जाकर के आपको सेकंड स्टेप में आपको यहाँ पे क्लिक करना है। हिस्ट्री वाले में ध्यान से देखिएगा, हिस्ट्री वाले में क्लिक करिएगा। आपके सामने आज आपने जो जो पेज खोले हैं इस मोबाइल में, सब कुछ आपको डिटेल दिखाएगा। आपको कौन से लिंक पर टच करना है, जहां पर मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना यानी कि docs dot Google dot com लिखा होगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है स्टेप थ्री के लिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, तुरंत ही आपके सामने वह पेपर खुल जाएगा जो आज आपने पेपर दिया था, किसी कारणवश वह सबमिट नहीं हो पाया था। तो आप चाहें तो फिर से वो पेपर दे सकते हैं। अभी इसका लिंक नहीं हटाया गया है, जैसे वो लिंक हटाएंगे इसमें बोलेगा कि अब रिस्पॉन्स इसके लिए नहीं लिया जा रहा है, यानी कि अब इसके लिए कोई एक्सेप्टेंस नहीं है, और आप फिर से उनसे बोलिए कि लिंक भेजने के लिए, जो कि वो भेजेंगे नहीं फिर। तो आप इस तरह से आप पेपर दे सकते हैं। अभी भी लिंक जारी है, जिनका पेपर छूट गया था इस तरह से वो पेपर दे सकते हैं। किसी कारणवश से उनका एरर आ गया था, ऐसे लोग भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा कि ये आपने लिंक कब खोला था, दोपहर में आपने खोला होगा तो आप स्क्रॉल करते हुए नीचे चले जाइएगा, हो सकता है इधर उधर हो। और आपने पहली बार इस तरह का लिंक कब खोला था वो आप थोड़ा सा देख लीजिएगा नीचे से देखते हुए। मान लीजिए अपनी अभी हाल ही में कोई आपको लिंक भेजा हो किसी अन्य जगह का, अगर उसको आपने खोला हो, अगर आपका डिस्ट्रिक्ट नहीं दिखा रहा है तो आप इस तरह से आप देख सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।